नमस्कार, आप देख रहे हैं Study 24 Official. मैं Harbir Singh एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में काफ़ी बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए है, तो वीडियो के साथ बने रहिए। और इससे भी पहले आप लोगों को बताना चाहता हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Study Group का लिंक है, जिसमें हम आपको फ्री क्विज कराते हैं, कुछ जानकारी भी देनी होती है तो वहां पर हम आपको प्रोवाइड करा देते हैं, तो आप उसके साथ ज़रूर जुड़ें। इसके अलावा हमारे Telegram Channel का भी लिंक है, क्योंकि काफ़ी ऐसे मुद्दे होते हैं जिन पे हम वीडियोस नहीं बनाते, डायरेक्ट पोस्ट के माध्यम से आप लोगों को जानकारी दे दी जाती है, तो आप उस Telegram Channel के साथ जरूर जुड़ें। अगर आप टीचर हैं, टीचर बनने वाले हैं, गेस्ट टीचर्स हैं, परमानेंट टीचर्स हैं, तो ज़रूर से ज़रूर उस चैनल को आप ज्वाइन कीजिए। तो अभी जैसा आप लोग जानते हैं कि Adv Ashok Agarwal Sir ने लेटर लिखा था dsssb को, हालांकि उनके ट्वीट से ही रिजल्ट्स आ रहे थे, लेकिन जब लेटर लिखा तो dsssb ने पूरा कैलेंडर जारी कर दिया और उस कैलेंडर में बताया कि इस डेट को हम ये रिजल्ट निकालेंगे, इसको ये निकालेंगे। तो उसी कड़ी की शुरुआत हो चुकी है और dsssb ने एक रिजल्ट जारी किया। हालांकि जो उसकी कट ऑफ है वो बहुत ही कम गई है, जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे बहुत ही कम है। और ये लगाइए कि वैकेंसीज बहुत सारी खाली भी गई हैं। चलो वो हम वीडियो में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले सबसे पहले एक thank you Adv Ashok Agarwal Sir के लिए बनता है, तो आप कमेंट में please thank you Agarwal sir जरूर लिखें। Thank you Adv Ashok Agarwal Sir, क्योंकि देखो उन्होंने, उन्होंने ही इस चीज़ की पहल की, उनकी वजह से ये रिजल्ट आ रहे हैं, नहीं तो आप जानते हैं कि बोर्ड कितना धीरे-धीरे काम करता है। चलो अभी इसके अलावा प्राइमरी के लिए भी हम प्रयास कर रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें होंगी, अभी हम बात करते हैं। तो ये जो रिजल्ट आया है, Notice अगर आप देखेंगे, वो मैंने बताया भी था लास्ट टाइम कि 15/6/2022 को इंग्लिश का रिजल्ट वो निकाल देंगे और कल निकाल भी दिया। TGT English male जिसका पोस्ट कोड है 50/21, ये डीओई के अंदर वैकेंसीज थी और वैकेंसीज कितनी थी, 1029 वैकेंसीज थी। लेकिन जो ये वैकेंसीज हैं यहाँ पे देखें, यूआर के 466 कैंडिडेट्स हैं और इसके अलावा, अ, यहाँ पे अगर हम बात करें एससी के 62 हैं, एसटी के 33 है, अ, इसमें ओबीसी के 46 है और इसके अलावा ईडब्ल्यूएस के, ईडब्ल्यूएस के हम देखते हैं, ईडब्ल्यूएस के ओनली 2 हैं और वैकेंसीज बहुत सारी थी इनकी। अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी वैकेंसीज यहाँ पे वैकेंट गई हैं। और इसके अलावा जो ये, अ, आप लोग देख सकते हैं, ये पूरा अगर आप पढ़ेंगे। और इसके अलावा जो कट ऑफ गई है, कट ऑफ बिल्कुल कंडीशन पे है। ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है 83 है 200 में से, यूआर की 85 है, ओबीसी 74 है, एससी 83.75 है, एसटी 66.5 है, ओएच 70 है और वीएस 70.5 है। मतलब इतनी कम यहाँ पे कट ऑफ गई है। और अगर आप देखें इसे तो बहुत ही कम कट ऑफ गई है और वैकेंसीज खाली गई हैं। और इन वैकेंसीज पे दोबारा जो ये वैकेंट पोस्ट है इन पे दोबारा वैकेंसीज लाने के लिए हम आपको मिलकर प्रयास करना, जो कैंडिडेट्स रह गए हैं वो जल्द से जल्द जुड़ें और हम आगे वैकेंसीज लाने के लिए प्रयास करेंगे। तो यही आज की इस वीडियो में हम बताना चाहते थे। तो thank you Agarwal sir और थैंक यू आप लोगों को जिन्होंने नौकरी मिली है, जिनको आप लोग अच्छे से मेहनत करें। आप लोगों को शुभकामनाएं। सो थैंक यू, जय हिंद।